सो हम लोग factories act कर रहे थे, उसकी एप्लीकेबिलिटी एंड फीचर्स हम आज करने वाले हैं इस वीडियो में, और यहीं पर हमारा ये एक्ट खत्म हो जाएगा। सो एप्लीकेबिलिटी यानी कि ये एक्ट कहाँ कहाँ रहता है, कहाँ कहाँ एप्लीकेबल होता है, तो हम सबसे पहले यही बता देते हैं कि ये होल ऑफ इंडिया में अप्लाई होता है। सो ये सारी स्टेट सारा सब कुछ इंक्लूड करा है, तो होल ऑफ इंडिया में इंक्लूडेड है। ये उस प्रेमिसेस में लगता है, उस प्रेमिसेस में अप्लाई होता है जहाँ पर 10+ वर्कर्स होते हैं, यानी कि 10 से ज़्यादा वर्कर्स होते हैं, 10 या 10 से ज़्यादा वर्कर्स होते हैं। और कई जगहों पर, कई केसेस पे वहाँ स्पेसिफाई है एक्ट में कि कई जगहों पर जो 12+ वर्कर्स होंगे वो Factories पर यह एक्ट लगेगा, ठीक है, वो प्रेमिसेस वो Factories में ये एक्ट एप्लीकेबल होगा। अब हम बात करते हैं फीचर्स की। तो क्या क्या फीचर्स हैं हमारे इस एक्ट के, हमने सब कुछ तो पढ़ ही लिया, तो हम फीचर्स तो बता ही सकते हैं। तो यहाँ पर वर्किंग कंडीशंस के बारे में ज़्यादा फोकस किया गया है। यहाँ पर हजार्डियस वर्क्स को प्रिवेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। तो आप I hope आप अब बहुत सारे फीचर्स लिख सकते हैं इसके। तो थोड़े नए फीचर्स पर हम आते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ बताई गई है कि वर्किंग आवर्स, जैसे हमने पहले भी लिखा था कि ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं उसके, कि वर्किंग आवर्स ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो वर्किंग आवर्स स्पेसिफाई किए गए हैं कि वो 48 आवर्स से ज़्यादा नहीं हो सकते। So not more than 48 hours, ठीक है, and what 48 hours per week. Plus इसमें बोला गया है कि वीकली हॉलिडे होनी चाहिए ही चाहिए, ठीक है। यहाँ पर प्रिवेंशन प्रोवाइड की गई है एम्प्लॉयज को, वर्कर्स को, एंड प्रिकॉशंस लिए जाएं हर factory में, ये भी फोकस किया गया है, ठीक है, क्योंकि ऑब्जर्वेशंस करी जाती हैं, इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, इंस्पेक्शंस होती हैं Factories में। यहाँ पर फोकस किया गया है वर्कर्स की सेफ्टी का, ठीक है। यहाँ पर फोकस किया गया है जो स्टेट गवर्नमेंट है वो मॉनिटर करती रहे Factories को, उनका इंस्पेक्शन करती रहे, ठीक है। और यहाँ बात की गई है वर्कर्स की वेलफेयर की। वेलफेयर की कैसे बात की गई है कि सेपरेट वॉशरूम्स हों, रेस्ट रूम्स हों, लंच रूम्स हों, बच्चों के लिए क्रेंचेस, जैसे कई मदर्स होती हैं तो उनके लिए क्रेंचेस भी प्रोवाइड की जाए उस Factories में। तो ये सारी चीज़ें बताई गई हैं इस एक्ट में। ऑल्सो यहाँ पर अगर कोई भी इन प्रोविजंस का, जो भी प्रोविजंस प्रोवाइड किए गए हैं इस एक्ट में, उस प्रोविजन का पालन नहीं करता है तो उस एक्ट को, अगर कोई ऐसा एक्ट करता है जो इस प्रोविजन के अंदर नहीं है, कुछ गलत एक्ट करता है, तो वो एक्ट को माना जाता है पनिशमेंट, या हम कह सकते हैं माना जाता है ऑफेंस, जिसके लिए पनिशमेंट मिलती है। तो अगर कोई ऐसा एक्ट जो आप प्रोविजंस के खिलाफ कर रहे हैं, प्रोविजंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं किसी Factories में, और पता लग जाता है गवर्नमेंट को, तो उस प्रोविजंस को फॉलो ना करने का जो ये आप जुर्म कर रहे हैं उसको ऑफेंस माना जाता है और उसके लिए आपको पनिशमेंट के लिए लाइबल होंगे। तो I hope आपको factories act समझ आया हो, इसकी हिस्ट्री समझ आई हो, और अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप हमारे चैनल को, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। एंड प्लीज़ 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 हमारी वीडियो को एज मच एज शेयर कीजिए and do like the video. Thank you for watching.